अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं malai chicken tikka घर पर बाजार से एकदम बेहतर बनते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टिक्के बनाते हैं आज के। वैसे जो हरी दही वाली चटनी मैंने इसके साथ सर्व की है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। ये एक किलो तक की चिकन है, चर्बी निकाली हुई है, मैंने बड़े बड़े पीस किए, आप चाहें तो मीडियम पीस कर सकते हैं। दो तीन पानी से धो के छन्नी के ऊपर मैंने आधे पौने घंटे के लिए नितारने रख दिया था। अगर आपके पास समय ना हो तो आप पैट ड्राई कर सकते हैं। सबसे पहले हम मैरिनेशन फर्स्ट वाला कर लेते हैं। एक बाउल में डाल दीजिए चिकन को, थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच नमक, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और एक छोटा नींबू है उसे मैं निचोड़ कर डाल देती हूँ। ये सारी चीज़ों को मिक्स करके ढक कर फ्रिज में रख दीजिए आधे घंटे के लिए। आप चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं अगर क्लाइमेट बेहतर हो तो। मैं आधे घंटे के लिए ढक कर फ्रिज में रख देती हूँ। चलिए जब तक वो मैरिनेट हो रहा है हम सेकेंड मैरिनेशन की प्रिपरेशन तो कर लेते हैं। मैंने तकरीबन थ्री फोर्थ कप जितना है ना दही छानने के लिए छन्नी के ऊपर नीचे कटोरा रख के साइड पर रख दिया था। तो जो पानी था उसका वो हट गया, उसे मैंने साइड पर रख दिया और जो अच्छी गाढ़ी दही मिली वो हमें ये देखिए ऐसी हंकड़ दही मिली। तो मैंने आधा कप वो दही ली है। आधा कप मलाई डाल दीजिए, मैंने बाजार की ली है, आप चाहें तो घर की इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटा चाय का चम्मच सफ़ेद मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच इलायची पाउडर डाल दीजिए। वैसे मैंने ये थोड़ा सा पीस लिया था उसका पाउडर डाल रही हूँ इलायची का। एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये मैरिनेशन के भाग का नमक डाल दीजिए। याद रहे हम पहले भी नमक डाल चुके हैं चिकन में, उस हिसाब से डालिएगा, मैंने थोड़ा ही डाला है। थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। एक छोटे चाय का चम्मच कूटी हुई हरी मिर्च, आप ज़्यादा या कम अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। एक टेबलस्पून भून, आप चाहें तो भून सकते हैं, मैंने भुना नहीं है। सूखा हुआ कसूरी मेथी उसे हाथों की मदद से क्रश कर लीजिए और इसे डालकर सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। आधे घंटे के बाद चिकन को इसमें डाल दीजिए मिक्सचर के अंदर और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। वैसे आप देख सकते हैं चिकन के अंदर जो फर्स्ट वाले मैरिनेशन का कोई पानी छूटा नहीं है, अगर छूटे तो उसे डिस्कार्ड कर दीजिएगा, फेंक दीजिएगा और सिर्फ चिकन पीसेस ले लीजिएगा और मिक्स कर दीजिएगा। नमक एडजस्ट कर लीजिए और इसे दो तीन घंटे के लिए मैरिनेट करने ढककर फ्रिज में रख दीजिए। आप चाहें तो बेस्ट रिजल्ट्स के लिए ओवरनाइट भी रख सकते हैं। चलिए मैं दो तीन घंटे के लिए रख रही हूँ। दो तीन घंटा हो गया ना, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, चिकन मेरे वो बड़े बर्तन में मैंने डाल दिया, बहुत छोटा लग रहा था। यहाँ एक स्टील की वाटी रख दीजिए, गर्मा गर्म कोयला डाल दीजिए और क्विकली तेल, घी या मक्खन डाल दें इसके ऊपर, कोयले के ऊपर, और क्विकली ढक दें और उसके ऊपर कुछ वजन रख दें और पाँच दस मिनट ऐसे ही रहने दीजिए। तो कोयले का टांडा आएगा तो वो कोयले का फ्लेवर आएगा और बढ़िया टेस्ट लगेगा हमारी chicken malai tikka के अंदर। अब यहाँ पर पाँच दस मिनट मैंने ऐसे ही रहने दिया, कोयला निकाल कर फेंक दीजिए और ये हमारी बढ़िया सी malai chicken tikka को अब आप चाहें तो इसी तरीके से स्कूअर्स जो है, कांडी कहिए, ये जो वुडन स्टिक्स कहिए या फिर आपके पास अगर सीलिए हैं जिसे सीख कहते हैं उसमें भी डालना चाहें तो आप बेशक डाल सकते हैं। मैं ये कांडियों के अंदर डाल रही हूँ वुडन वाली, और मेरे बड़े-बड़े पीस हैं तो आप देख सकते हैं मैं अच्छे से वीव करके यानी कि पिरो के डाल रही हूँ। अच्छा, आपके पास अगर कांडियाँ ना हो तो डायरेक्टली भी आप पैन के अंदर ग्रिल कर सकते हैं, हाँ। पर मेरे पास कांडियाँ हैं तो मैंने इसे एक बना लिया है। इसी तरीके से सारे बना लीजिए और साइड पर रख दीजिए। ये देखिए ऐसे। चलिए अब हम ग्रिल कर लेते हैं। एक कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा मक्खन डाल दीजिए, मैं तीन चार टेबलस्पून जितना डाल रही हूँ और थोड़ा सा तेल डाल देती हूँ। आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। इसे अच्छा कम्प्लीटली गर्म हो जाने दीजिए। जब अच्छा गर्म हो जाए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के हमारी जो चिकन कांडी के अंदर डाल के रखे हैं आपने, ये सारे डाल दीजिए मलाई चिकन। और जितने समा पाए उतने डालिएगा। मेरे तकरीबन चार स्टिक्स समा रही हैं और इसे फास्ट आंच पर तकरीबन चार पाँच मिनट तक पकने दीजिए। जब पाँच मिनट हो जाते हैं तो इसे पलट दीजिए और पलटने के बाद दो मिनट फास्ट आंच पर पकने दीजिए। जब दो मिनट हो जाते हैं फास्ट आंच पर तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और आठ नौ मिनट उसे ढक कर स्लो आंच पर दम पर पकने दीजिए, सो that जो अंदर से कच्ची वगैरह भी रहे तो वो पक जाए ना। वैसे तो आप चाहें तो खुला रख के भी पका सकते हैं, लेकिन ढक कर पकाइएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। चलिए मैं ढक देती हूँ और तकरीबन आठ मिनट के लिए ऐसे ही रहने दीजिए। चलिए आठ मिनट हो गए हैं और मैं यहाँ इसे खोल लेती हूँ और आप देख सकते हैं स्लो पर था, हल्का सा आप देख सकते हैं पानी अगर छूटा कोई बात नहीं, फास्ट आंच कर ली मैंने और इसे जो पानी सुखा लीजिए उलट पलट करते हुए और अ, अच्छी ग्रिलिंग स्पॉट्स भी आ जाएंगे उसके अंदर और आप हमारा जो पानी है वो भी सूख जाएगा। तो ये देखिए बढ़िया से ग्रिलिंग स्पॉट्स भी आ गए, पानी भी सूख गया। तो चलिए इसे निकाल लीजिए प्लेट के अंदर और इसी तरीके से बाकी के सारे आप स्टिक्स को यानी कि malai chicken tikka को फ्राई कर लीजिए। मैंने थोड़ा सा मक्खन यानी कि मस्का बटर को मेल्ट करके थोड़ा सा इसके ऊपर डाल रही हूँ। अब आपके हिसाब से जितना डालना चाहें, इससे क्या शीन आएगा यानी कि शाइन भी आएगी हमारे टिक्कों के ऊपर और टेस्टी भी लगेगा और खूबसूरत दिखने में भी लगेगा। तो ये बन गए हमारे बढ़िया से मज़ेदार से chicken tikka, malai chicken tikka है ना मज़ेदार, बाजार से बेहतर और टेस्ट में बढ़िया है, स्पाइस कम है। डेफिनेटली आप चाहें तो स्पाइस ज़्यादा कर सकते हैं, अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। और ये जो hari chutney की recipe लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। इसी तरीके से मैंने चिकन टिक्कास बनाई है अलग-अलग टाइप की, afghani tikka है, banjara tikka है, रेड वाले टिक्का है और फिर तंदूरी चिकन है। इसी तरीके से मैंने टंगड़ी कबाब में भी काफ़ी दो तीन टाइप के फ्लेवर्स के बनाए, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आप ये recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। Recipe अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।